Hazards and precautions in lifting, यानी Lifting में या रिगिंग में क्या क्या हजार्ड हैं, क्या क्या खतरे हैं और क्या क्या आपको सावधानी लेना होगा। तो आप इसका ऐसे आंसर कर सकते हैं। ओवरटर्न ऑफ Crane, यानी जो Crane है वो पलट सकता है। नेक्स्ट है डैमेज Lifting टूल्स, जो भी Lifting टूल्स है अगर डैमेज हम यूज़ कर रहे हैं तो एक खतरा है, उससे कोई भी दुर्घटना हो सकता है। नेक्स्ट है line of fire. Line of fire एक खतरा, एक हजार्ड है। लाइन ऑफ फायर क्या है शॉर्ट में समझ लेते हैं। सपोज कोई भी Crane है जो कि इरेक्शन वर्क में इंगेज है, कोई भी Lifting कर रहा है, तो उस Crane के आजू बाजू जो भी एरिया अफेक्टेड होंगे, जहाँ पे किसी को नुकसान हो सकता है, Crane से कोई टकरा सकता है, या अगर कोई कारणवश लोड गिर गया तो उससे चोट लग सकता है, तो सारा एरिया लाइन ऑफ फायर में आता है। नेक्स्ट है कॉलिजन, यानी अगर कोई भी लोड हम इरेक्शन कर रहे हैं तो किसी बिल्डिंग में, किसी स्ट्रक्चर में, किसी पाइपलाइन में या किसी अदर Crane में अगर टकराता है तो भी एक हजार्ड है, खतरा है। नेक्स्ट है फॉल ऑफ लोड, अगर किसी कारणवश जो भी लोड हम लिफ्ट कर रहे हैं अगर वो फॉल कर जाता है तो भी एक खतरा है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या क्या आपको प्रिकॉशन लेना है जब भी आप Lifting कर रहे हैं, आपको क्या क्या सावधानी लेना है। सबसे पहला है जो भी Lifting टूल्स है सभी का इंस्पेक्शन करना है, ताकि अगर कोई भी डैमेज है तो उसे हम रिजेक्ट कर सकें, वहाँ से हटा सकें। नेक्स्ट है जो भी Crane का आउटरिगर है उसको फुल्ली एक्सटेंड करना है ताकि जो Crane है बैलेंस हो पाए। थर्ड है प्रोवाइड टैग लाइन, जो भी टैग लाइन हम यूज़ कर रहे हैं प्रोवाइड करना है। टैग लाइन क्या होता है, जब भी हम कोई लोड लिफ्ट करते हैं, इरेक्शन करते हैं, तो उसके दोनों साइड में रस्सी बांधते हैं हम एक, ताकि हम लोड को बैलेंस कर सकें, रीग कर सकें, वो हमारा टैग लाइन होता है। तो टैग लाइन हमेशा यूज़ करना है। जिस ग्राउंड पे Crane खड़ी है वो इवन होना चाहिए और स्ट्रांग होना चाहिए, ताकि जो Crane का वेट है वो ईजिली संभाल सके। इससे क्या होगा, जो भी आपकी Crane है वो कोलैप्स नहीं करेगा। नेक्स्ट है एरिया आपको बैरिकेड करना है जहाँ भी इरेक्शन कर रहे हैं, Lifting कर रहे हैं, और जो Crane का सेफ वर्किंग लोड है उसके अकॉर्डिंग लोड को लिफ्ट करना है, सेफ वर्किंग लोड को फॉलो करना है।